हाय एवरीवन, आप सभी का मेरे YouTube channel Priyanka Patkar vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी मैं बाहर खड़ी हूँ, दोपहर का टाइम है, बच्चे भी स्कूल से घर आ चुके हैं और कोरियर वाले आए हुए हैं भैया, जो कि हमारा पार्सल लेकर आए हैं जिसमें ग्रोसरी है। ये जो सारा जो कोरियर है, ये ग्रोसरी का जो सामान है वो फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया गया है। मैं अक्सर फ्लिपकार्ट से ही ऑर्डर लगाती हूँ घर की ग्रोसरी के लिए, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग पूछते हो कि आप ग्रोसरी किस ऑनलाइन ऐप से लगाते हो, तो फ्लिपकार्ट से लगाते हैं। पहले मैं अमेज़ोन से लगाती थी, बट अब अमेज़ोन वालों ने बंद कर दिया है ग्रोसरी सीतापुर तक आने के लिए, इसीलिए मुझे फ्लिपकार्ट का इस्तेमाल करना पड़ा। ग्रोसरी में दो बोरी जो छोटी वाली पैकेट है, दो पैकेट आटा है, वो भी फॉर्चून का है, और कभी-कभी मंगा लेती हूँ मैं आशीर्वाद वाला भी। मतलब ये दोनों मेरे अच्छे आटे हैं, ये दोनों आटे मैं इस्तेमाल में ले, लेती हूँ। साथ ही साथ चीनी का पैकेट है, चावल का पैकेट है। चीनी एक हाफ़ के जी या वन के जी एक पैकेट फ्री मिलता है, तो वो सब कुछ है। सारा सामान उठा कर रख दिया है मैंने ऊपर, और इसको उठाने में इतना वेट था आटे में कि पन्नी मुझसे एक हाथ से जब उठाई ना, वो पूरी पन्नी फट गई थी। तो मैंने फिर उसे टेप लगा कर रखा था, क्योंकि अगर मैं टेप लगा के नहीं रखती ना तो वो आटा वो ख़राब हो जाता, और बहुत जल्दी मैं उसको भरने वाली हूँ टंकी में। तो कपड़े भी धुले थे, तो वॉशिंग मशीन ने भी आवाज़ लगा दी थी कि आओ प्रियंका सारे कपड़े निकालो और मुझे फैलाओ। तो मैंने सारे ड्राई किए, ड्राई करके सारे स्टैंड में डाल दिए हैं और सूखते रहेंगे। यहाँ हमारा पीछे वाला जो एरिया है, यहाँ पे थोड़ी हल्की फुल्की धूप सी आ जाती है, रफ सी रहती है, जिसकी वजह से कपड़े अच्छे से सूख जाते हैं। जब बारिश का मौसम होता है तब मुझे अपने इस स्टैंड को बाहर जहाँ मैं ग्रोसरी ले रही थी ना, उसी एरिया में रखना पड़ता है। और सर्दियाँ आ जाएंगी ना तो मुझे अपना स्टैंड वहीं पर रखना पड़ेगा। ये कपड़े वाला, ये कपड़े वाला स्टैंड बहुत काम का है। आप में से बहुत से लोग पूछते हो, मैं इसका लिंक छोड़ दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चेक कर लेना। अमेज़न से लिया है, बहुत ही अच्छे प्राइस में और बहुत ही अच्छी क्वालिटी। मैं इसका रिव्यू बहुत जल्द आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहती थी, लेकिन टाइम ही नहीं मिल पाया। तो मैंने सोचा चलो व्लॉग में बताती रहूँगी, ताकि आप लोगों को अगर लेना हो तो ले सकते हो। अच्छी खासा, अच्छी खासी क्वांटिटी है इसमें, मतलब अच्छे खासे कपड़े इसमें डल जाते हैं, साथ ही साथ अच्छा भी लगता है और पॉकेट फ्रेंडली भी है। रात को सीधे मिल रही हूँ, रात का डिनर बनाने की तैयारी कर रही हूँ। आलू थोड़े बड़े-बड़े थे तो आलू मैंने उबलने के लिए रखे रखे थे, काट के धुल के, तो अच्छे से आलू उबल गए हैं। ठंडे ठंडा होने का वेट कर रही थी, ये अच्छे से ठंडे भी हो गए हैं। तो अब मैं इनको छील लूँगी। फिर भी छीलने में थोड़ी बहुत उसमें गर्म था ही, लेकिन आसानी से छिल गए। अच्छा, एक चीज़ और बताऊँ, आलू अगर बीच से कट लगा होता है ना तो आलू छिल बहुत आसानी से जाता है। एक ट्रिक बताती हूँ मैं आप लोगों को।
छोटे छोटे अगर आलू हैं तो आप उसको क्या करो, आलू उबलने जब रखो तो प्रॉपर मत काटो उसको पूरा, पर थोड़ा सा कट लगा दो हर एक आलू में। जब वो उबल के आएंगे तो जहाँ से कट लगाया ना, आप वहाँ से आसानी से इसे पील कर सकते हो। तो पीलिंग प्रोसेस जो है वो बहुत ही आसान हो जाता है। ज़रूर आजमाना, मेरा खुद का आजमाया हुआ ये ट्रिक है, बड़ा ही काम का है। बहुत दिक्कत होती है जब आलू छीलो ना तो चिपक जाता है, आधा उछलता है, मतलब आधा छिकल निकलता है, आधा नहीं निकलता है। तो मैंने इसमें क्या क्या डाला मैं आपको बताऊं। प्याज नहीं डालने वाली हूँ क्योंकि आज जो जो डे था, शायद आ, कोई डे था जिसकी वजह से मुझे प्याज इसमें नहीं डालना था। हाँ, तो मैंने प्याज इसमें नहीं डाला था, मुझे याद नहीं है कौन से दिन का ये वीडियो है। सैटरडे का है, सैटरडे तो मैं प्याज खाती हूँ, या फिर ट्यूसडे ट्यूसडे का होगा, ऐसे ही कुछ का है, या फिर थर्सडे का है, बस इन्हीं दो में से है एक दिन। और गाइज़ यहाँ पे मैंने जो क्या क्या डाला मैं आपको बता दूँ। इसमें मैंने थोड़ा सा कूट के जो धनिया पाउडर होता है ना, सूखा धनिया और सौंफ, दोनों को थोड़ा सा दरदरा पीस लिया था, कूट लिया था, उसको इसी में डाल दिया है। उसके बाद हल थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दिया है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया हुआ है हरी धनिया, हरी मिर्ची, थोड़ा सा अजवाइन हाथों से मैश करके, और बस इसको मिक्स कर देंगे। हल्का सा हींग भी डालना चाहो तो डाल सकते हो, थोड़ा सा गरम मसाला भी मैंने इसमें डाला था। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया, मैसर से मैंने दबा दबा के मिक्स किया। फिर जित जब हाथ से जब तक ना मैश करो तब तक मसाला बढ़िया बन के तैयार ही नहीं होता है। तो फिर मैंने हाथों से इसको अच्छे से डो को तैयार कर लिया। तो मसाला हमारा प्रॉपर बन के तैयार हो गया था और अच्छा बना हुआ था। बढ़िया सा मसाला मैंने बना दिया है। अगर प्याज में डालती तो प्याज वाला भी बहुत अच्छा आलू का पराठा लगता। इसमें जो मैंने मसाला जो आज बनाया था, जो मैंने इसमें खड़ा धनिया, हल्की सी आ, काली मिर्च भी डाली थी कूट के, तो उसका फ्लेवर ना समोसे के मसाले के जैसा फ्लेवर लग रहा था। आज जब मैंने पराठे जब ये बनाए थे, हस्बैंड को खिलाए, तो बोल रहे थे कि आज के इस पराठे में ना ही चटनी की ज़रूरत है और ना ही किसी चीज़ की, ना ही अचार की। आज के पराठे का जो मसाला है वो बहुत अच्छा बना है, एकदम समोसे के मसाले जैसा। तो गाइज़ मैं भी बहुत खुश हो गई। तो नेक्स्ट टाइम ऐसे ही प्रॉपर तरीके से बनाया करूँगी। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने मसाला लगाने का साफ साफ सफाई कर दी है और अब बारी आती है पराठे बनाने की। तो जल्दी जल्दी से गर्मा गर्म बड़े बड़े से पराठे डालूंगी मैं, वो सेकूंगी। और पराठा बनाने का एक ट्रिक और मैं आपको बताती हूँ। आलू का पराठा या फिर कोई भी स्टफ पराठा, उसको बनाने का एक ट्रिक यही है कि जब आप मसाला बनाएंगे तो मसाला जब आपको बन जाए तो जैसा सॉफ्ट मसाला है उससे डबल या ट्रिपल जो है आपका डो आटा वो सॉफ्ट होना चाहिए। तो जब आप उसमें मसाला भरेंगे तो आटा इतना स्मूथ होगा कि बिलने में एकदम प्रॉपर बराबर आ जाएगा। ऐसा जब आटा गूँथेंगे तो आलू जो आप उसमें भरेंगे तो आलू की मात्रा यानी क्वांटिटी ज़्यादा भर पाओगे और पराठे आपके आटा उसमें कम रहेगा, तो पराठे एकदम पतले से और मसाला प्रॉपर आलू का नज़र आएगा और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे।
थोड़ा हाई थोड़ा लो फ्लेम पे सेकना, दबा दबा के दबने से सेकना। हमारे यहाँ इसे लकड़ी से जिससे दबाते हैं ना, इसे दबना बोलते हैं। इससे दबा दबा के सेकेंगे ना तो पराठा एकदम क्रिस्पी करारा बन के तैयार होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो गाइस इस तरीके से मैंने पराठे बनाए, कुछ बना लिए और कुछ बाद में साथ ही साथ सेकते रहे और खिलाती रही। तो पराठे मैंने बना के रखे, बच्चों को खिलाया और उसके बाद मैंने अपने हस्बैंड को खिलाया। और पराठे मैंने सर्व पता है कैसे किए थे, चलिए दिखाती हूँ मैं आपको। मैंने पराठा लिया एक प्लेट में, थोड़ा चटनी रखा, ये हरा धनिया मिर्ची और टमाटर की चटनी है, और उसके बाद इसमें भी कोई लहसुन वगैरह नहीं है चटनी में। उसके बाद मैंने उसके ऊपर थोड़ा सा बटर डाल दिया। तो ये हमारा आलू का पराठा सर्व हो गया है, बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस, मज़ा आ गया था खाकर। तो मुंह में पानी आ रहा होगा ना आपका, ज़रूर ट्राई करिएगा ऐसे ही मसालेदार आलू का पराठा। बस रात का सारा काम हम करने के बाद मैं जाकर फिर सो गई थी। सीधे नेक्स्ट डे सुबह मिल रही हूँ। तो सुबह बस एज यूजुअल सुबह टिफ़िन तैयार करना, यही सारे काम रहते हैं। तो मैंने बच्चों का टिफ़िन तैयार किया, हस्बैंड का टिफ़िन तैयार किया और आज टिफ़िन में मैंने ना दाल दी है, चावल भी दिए हैं, साथ ही साथ बच्चों के लिए आलू की भुजी भी बना दी है। क्योंकि बच्चों को मैं दाल नहीं देने जा रही थी, मैं जो दाल नहीं देंगे तो बच्चों आलू मांगेंगे, तो मैंने फटाफट से आलू की सब्जी है ना वो छौंक दी थी, तो मैंने वही दे दे रही थी कि चलो वो खा लेंगे। लेकिन आध्या बोली मुझे दाल चावल भी चाहिए, तो फिर मैंने आध्या के टिफ़िन में सब्जी भी रखी, पराठा पराठा भी रखा और जो दाल है ना तो चावल पहले साइड में रख दी, उसके ऊपर से थोड़ी सी दाल डाल दी। दक्ष को भी मैंने बोला कि दक्ष तुम लेके जाओगे दाल चावल, तो बोला नहीं मैं फ्राइड चावल लेके जाऊंगा। मैंने इसे इत, इतना मनाया, मैंने बोला बाबू सिर्फ यही ले जाओ ना दाल चावल जैसे दीदी लेके जा रही है, क्योंकि मुझे फिर एक पैन रख के या कढ़ाई रख के फ्राई करना पड़ेगा। फिर वो नहीं माना, तो मैंने उसके लिए तुरंत थोड़े से चावल तवे पे ही फ्राई कर दिए और बहुत अच्छे से फ्राई भी हो गए थे और मैंने टिफ़िन में अच्छे से लगा भी दिए थे प्रॉपर, आप देख सकते हो प्रॉपर टिफ़िन में अच्छे से सब कुछ लगा दिया। अब हुआ क्या था कि बच्चा जब स्कूल चला गया तो मुझे भी सुकून था, चलो भाई दाल चावल सब कुछ लेके गया है, मैं भी आराम से घर में खाऊंगी और बच्चे भी आराम से खाएंगे, हस्बैंड भी खाएंगे। एक रहता है ना कि बाद में चावल मैं घर पे खाऊं, बच्चों को ना दूं और रह जाए, तब बहुत दिक्कत होती है। एक बार तो चावल बनाए थे लेकिन सीटी नहीं उसकी प्रॉपर हो पाई थी, तो वैन गाड़ी आ गई थी, तो मैं उसे चावल देना ही रखना ही छोड़ दिया था, मैंने जाओ तुम लौट के आके खाना। लेकिन आज हो गया था तो मैंने सब कुछ दिया। तो आज दुर्भाग्य ऐसा रहा कि बच्चे जब स्कूल चले गए तो वहाँ स्कूल में ही इसको ओपन करते टाइम या कैसे भी टिफ़िन दक्ष का गिर गया, पूरा चावल वगैरह सब सब्जी वब्जी खुल के फैल गया, पूरा ख़राब हो गया था। तो आध्या ने अपना आधा पराठा और सब्जी से खिलाया उसे खाना। तो कुछ ऐसा रहा, तो बहुत बुरा हुआ जो भी हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। खैर क्या कर सकते हैं। और गाइज बस दक्ष और आध्या की वैन बस आ ही गई है, तो मैंने बोला था कि ठीक है आप लोगों की पानी की बोतल भी भर दी है, फटाक से पानी की बोतल वगैरह दी और बच्चों को रवाना किया, उसके बाद मेरे हस्बैंड चले जाते हैं तुरंत। और गाइज़ दक्ष से मैं बोल रही थी चलो जल्दी से एक किस्सी दे के जाओ। आजकल वो रोज़ मुझे एक किस्सी दे के जाता है बड़े ही प्यार से, बाय बाय मम्मा, लव यू मम्मा करके जाता है, बड़ा ही अच्छा लगता है मुझको। तो बस इस तरीके से बच्चे स्कूल चले गए थे और उसके बाद मैंने फटाफट से हस्बैंड की पानी की बोतल भी लगा दी थी, वहीं पर रखी थी, तो सारा बस बैग में रखना होता है। कभी कभी ये खुद रख लेते, कभी कभी मैं रख देती हूँ। तो बस उनका भी लगा दिया है, वो भी चले जाएंगे। फिर लगूंगी मैं घर की साफ़ सफाई में, एकदम फटाफट फुर्ती वाला काम करती हूँ मैं, ताकि जल्दी से सारा मेरा काम हो जाए और मैं भी इन सारे कामों से एकदम फ्री हो जाऊँ। तो गाइज़ बस इतना ही था मेरे आज की वीडियो में। होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। मेरे हस्बैंड बाइक लेके आज जा रहे हैं क्योंकि इनके जो कलीग मित्र हैं वो छुट्टी पे हैं कुछ दिनों के लिए, तो अपनी बाइक से ये जा रहे हैं, अदरवाइज़ ये उसी उन्हीं की बाइक से जाते हैं ज़्यादातर। कभी-कभी ये अपनी भी लेके जाते हैं, वो नहीं लेके जाते हैं। तो ऐसे ही रहता है, जब जाना एक ही स्कूल में है तो फिर क्यों अलग-अलग डीजल पेट्रोल फूको, तो एक ही साथ हो जाता है। गाइस चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, आपसे मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो, कोई भी पार्ट अच्छा लगा हो, रेसिपी रेसिपी कुछ भी अच्छी लगी हो, लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching, bye.